Dear student, we have to discuss about early childhood education for sustainable development in Sweden. Sweden की हम बात कर रहे हैं। हमने दो मॉडल्स की बात की और उन दो मॉडल्स के अंदर जो है ना हमने सामने डिस्कस किया और डिस्कस करने के बाद हमने कहा जी एक मॉडल जो है वो ये है जिसके अंदर क्लासरूम डिफाइन है, number of the student define है, टीचर क्वालिफिकेशन डिफाइन है, उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर डिफाइन है। एक मॉडल ये था। दूसरा मॉडल जो है, जो एक नया मॉडल इंट्रोड्यूस करवाया जिसके अंदर चालीस स्टूडेंट का ग्रुप बना दें, छः से सात लोग इन्वॉल्व कर दें, ग्रुप एक्टिविटीज़ उसमें शुरू कर दें और जो उनकी लर्निंग आउटकम है उसको ग्रुप एक्टिविटीज़ के ज़रिए लेके आए। यानी चाहे उनका बिहेवियर डेवलपमेंट हो रहा है, चाहे कॉम्पिटेंसीज को हम देख रहे हैं, हम नॉलेज को देख रहे हैं, हम स्किल्स को देख रहे हैं, तमाम सूरतों में जो लर्निंग आउटकम है उस लर्निंग आउटकम के ऊपर जो फोकस है हमारे पास, उसका जो प्रोसेस है वो दोनों में से कोई भी अडॉप्ट किया जा सकता है। एक क्लास साइज मुनासिब यानी छोटा रख के दस से बारह स्टूडेंट का क्लास साइज़ रख के और करिकुलम को प्रॉपर फॉलो करते हुए हम लेके जा सकते हैं। दूसरा क्लास साइज़ चालीस रख के ज़्यादा लोगों को इन्वॉल्व करके ग्रुप एक्टिविटीज़ की तरफ ले जा सकते हैं। अब जब हम यूनिसेफ की बात करते हैं तो यूनिसेफ ने एक बेंचमार्क दिया हुआ है और तमाम लोग, तमाम डेवलपिंग कंट्रीज़ या डेवलप कंट्रीज़, उन्होंने उस बेंचमार्क को फॉलो करना है। उस बेंचमार्क के मुताबिक उसका जो नेशनल करिकुलम होगा वो भी डिफाइन होगा और वो अलाइंस होगा, और वो अलाइन किसके साथ होगा? सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ। उसकी बेस कहाँ पे होगी? सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ। ऑब्जेक्टिव सेम है और वो सेम ऑब्जेक्टिव क्या है कि वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी जिसका तसव्वुर लेकर एस डी जी गोल्स लेके चल रहे हैं और वो समझते हैं कि आज से दस साल बाद या पंद्रह साल बाद, यानी दो हज़ार तीस की बात करें या दो हज़ार पचास की बात करें, उसके अंदर जो सोसाइटी को फोर्स ही कर रहे हैं।
उसके स्टार्ट के अंदर जो बच्चे की एजुकेशन शुरू कर रहे हैं और जिसके अंदर early childhood Education को इन्वॉल्व किया गया, उसके साथ अलाइनमेंट बहुत ज़रूरी है। और यूनिसेफ का जो बेंचमार्क है उसको फॉलो करना ज़रूरी है। जब हम प्रोसेस की बात करते हैं तो प्रोसेस में आप इंडिपेंडेंट हैं, आप चाहे एक्रीडिटेशन के प्रोसेस में जाएं या एक्रीडिटेशन के प्रोसेस में नहीं जाएं, आउटपुट को हमने सामने ले देख के चलना है। और जो हमारे पास फाइनेंस है, जो बजट है, उसको भी हमने सामने लेके चलना है कि हमारी कितना बजट है, जो डोमेस्टिक का हमारी प्रोडक्ट है उसके ऊपर कितना बजट है जो हम इसके ऊपर खर्च कर सकते हैं। अब देखें, दोनों चीज़ों को लेके चलना है हमने साथ साथ, बच्चे की एजुकेशन को भी लेके चलना है, बच्चे की हेल्थ को भी लेके चलना है। और आपको मालूम है कि हमारे जो पहले पाँच साल होते हैं वही बच्चे के हेल्थ के ऊपर भी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। उसकी वजह यही है कि उस वक्त उसको मुख्तलिफ वैक्सीनेशन हो रही होती है, यानी हमने वो बजट उस बच्चे के ऊपर बजट हेल्थ के लिए भी रखना है और वो बजट उसके एजुकेशन के लिए भी रखना है। अब हमने जब एजुकेशन की बात की और एजुकेशन के अंदर हम बात करते हैं तो हम कहते हैं कि जी एजुकेशन के अंदर इसको स्कूल से अलहदा किया, प्री स्कूल किया, और आपने देखा कि बहुत सी जगहों पे बहुत से लोगों ने इसको, ममालिक ने इसको स्कूलिंग से अलहदा कर दिया। अब जब अलहदा कर दिया, इसमें प्राइवेट सेक्टर भी इन्वॉल्व हो गया, इसमें चाइल्ड केयर सेंटर भी इन्वॉल्व हो गए, तो इसका मतलब ये है कि अब उनकी इन्वॉल्वमेंट भी है, अब उनके फाइनेंस भी इन्वॉल्व हैं, प्राइवेट भी फाइनेंस इन्वॉल्व हैं। तो अब हमने जो सोसाइटीज़ हैं, जो फैमिलीज़ हैं, हमने उनकी पॉसिबिलिटीज़ भी उनको प्रोवाइड करनी है, हमने हेल्थ को भी फोकस देना है, हमने जो गवर्नमेंट का पॉलिटिकल एजेंडा है उसको भी फॉलो करना है, और उसी की रोशनी के अंदर जो है ना, जो उसके प्रोटेक्टेड राइट्स हैं, डेमोक्रेटिक राइट्स हैं, उसको भी सामने रखना है और उसको भी हमने देखना है। तो लिहाजा जब ओवरऑल हम बात करते हैं तो हम यूँ कह सकते हैं कि यूनिसेफ का या इंटरनेशनल जो बेंचमार्क है उससे कोई भी मुल्क डेविएट नहीं कर सकता। प्रोसेस के अंदर जो है माइनर चेंजेस लाई जा सकती हैं, लेकिन उसकी जो आउटकम है, जिसको हम कह सकते हैं कि लर्निंग आउटकम है, वो सब की सेम होगी और लर्निंग आउटकम जो है वो अलाइन होगी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के साथ। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है वो अलाइन है सस्टेनेबल सोसाइटी के साथ, जो कि फ्यूचर के अंदर एक सोसाइटी देखी जा रही है।